Good morning students! I hope you all are healthy, happy and safe at your home. Kids, in today's class, we are going to discuss about the letter F. Letter F. Now, see this, what I have? It's a fish. It's a fish. और जब मैं आप फिश बोलती हैं, तो आपको फिर्स साउंड काउन से सुनाई देती है? फिर्स की. कौन से सुनाई देती है? फिर्स की. तो letter F की साउंड क्या होती है? फिर्स एफ फिर्स एफ फिर्स तो आज, kids, हम कुछ और ऐसे पिच्चर्स देखेंगे, जिनकी साउंड फिर्स है. तो आएए, one by one, हम उन पिच्चर्स को देखते हैं, जिनकी साउंड फिर्स है. सबसे पहले हम ये पिच्चर्स देखेंगे, kids, आप इसे identify केजिए और मुझे बताइए, ये किस आनिमल की पिच्चर्स है? वेरी नाइस, ये है, frog. क्या है ये? फ्रॉग. और जब माम, फ्रॉग बोल रही है, तो आपको फिर्स साउंड कौन सी सुनाई दे रही है? फ्रॉग. अब हम नेक्ट स्विच्चर्स देखते हैं. ये देखेंगे, ये क्या है? बेरी नाइस, ये है फ्रॉग. क्या है ये? फ्रॉग. आप सबके भी हाउस में फ्रॉगा, हाना? ये फ्रॉग है. और जब माम फैन प्रेनाउंस कर रही है, तो आपको फ्रॉग साउंड कौन सी सुनाई दे रही है? फ्र की. फ्रॉग. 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 अब हम नेक्ट स्विच्चर देखते हैं. ये देखेंगे. ये कौन सा आनिमल है? फिश. क्या है ये? फिश. फिश. जब माम बोल रही है, तो आपको फ्र साउंड फ की सुनाई दे रही है. फ्र, फिश. फिश फिश फ़ फ्रॉग फ़ फैन फ़ फिश अच्छा जब मैम ने फ़ फ्रॉग फ़ फैन फ़ फिश कहा तो आपको फ़ की साउंड शुनाय दी अब हम देखते हैं कि letter F दिखता कैसा है उसे हम कैसे लिखते हैं ये देखिए ये है letter letter F ये है capital F ये है small F इसे हम uppercase F भी बोलते हैं और इसे lowercase F भी बोलते हैं और F की sound क्या होती है? F F F F F अब हम अपनी first finger की help से capital F और small F को trace करेंगे सबसे पहले straight line then one line then another line ये हो गया capital F क्या हो गया? capital F अब हम small F को trace करेंगे थोड़ा सा curve बनाते हुए straight line और इसके बीच में एक छोटी सी line ये हो गया small F क्या हो गया ये? small F अब हम एक बार फिर से read करते हैं फ़ फ्रोग फ़ फान फ़ फिश फ़ फ्रोग फ़ फान फ़ फिश फ़ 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 यहां माम ने capital F और small F लिख रखा है अब हम capital F और small F और one by one बिंदीज पेस्ट करेंगे ये देखिए माम के पास ये बिंदीज हैं हम इने one by one capital F और small F पेस्ट करेंगे वन by one हम बिंदी लेंगे पहले स्ट्रेट लाइन पर पेस्ट करना स्टार्ट करेंगे इस तरह से ये हम बन मन करके सारी बिंदीज पेस्ट करते हैंगे बिंदीज को पेस्ट करते हुए डिरेक्शन का ध्यान रखेंगे सबसे पहले स्ट्रेट लाइन फिर उपर जाकर होरिजॉंटल लाइन में बिंदीज को पेस्ट करेंगे आप नीचे वाले लाइन में पेस्ट करते हैं ये देखे ये हमने capital F पर बिंदीज पेस्ट कर लिए हैं आप हम small f पर बिंदीज पेस्ट करेंगे सबसे पहले थोड़ा सा curve बनाएंगे और उस पर बिंदीज पेस्ट करेंगे और फिर straight line पर बिंदीज पेस्ट करेंगे इस तरह से अब हम जो horizontal line है उस पर भी बिंदीज पेस्ट करेंगे इस तरह से parents आप सब भी ये activity बच्चो को कराएंगे इसके लिए आप white paper पर capital F और small f different different color से लिखेंगे और बच्चो की help करते हुए उससे बिंदीज पेस्ट कराएंगे और बिंदीज पेस्ट कराने के बाद इसकी photo group में share करेंगे और next time हम new letter के साथ मिलेंगे till then bye bye